नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक हेल्थ रिलेटेड वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे chronic kidney disease के बारे में। What is chronic kidney disease, chronic kidney disease के symptoms क्या है, chronic kidney disease होने का मतलब क्या होता है, chronic kidney disease का आ, जो डायग्नोसिस टेक्निक्स क्या होगा, और chronic kidney disease से कैसे बचे, और chronic kidney disease का treatment क्या होता है, ये सारी चीज़ के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखना। Chronic kidney disease के बारे में बात करने से पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ। Kidney is a very important organ of our body, और ये क्रॉस सेक्शन है, ऐसा दिखता है बाहर से, क्रॉस सेक्शन अंदर से ऐसा किडनी दिखता है, राइट। और किडनी का फंक्शन क्या होता है? किडनी का फंक्शन बेसिकली यही होता है कि बॉडी का जो ब्लड है उसको फिल्टर करना। बेसिकली फिल्टर पेपर में हम क्या कहते हैं, जो नॉर्मली जब हम चाय खाते हैं तो चाय ऐसे फिल्टर में देते हैं तो चाय की जो पत्ती ऊपर रह जाता है और जो पानी है नीचे चल जाता है। तो किडनी का जो जॉब है यहाँ के बॉडी में, उसमें होता है कि ब्लड में बहुत सारे ऐसे चीज़ें होते हैं जो हमें चाहिए नहीं होता है, जो टॉक्सिक होता है, हमारे शरीर के लिए वो हानिकारक होता है। वो सारी चीज़ को फिल्टर करके किडनी यूरिन के जरिए शरीर से अंदर, शरीर से बाहर निकाल देता है। यही होता है किडनी का फंक्शन। बेसिकली अगर आप देखो कोई कॉन्स्टिपेटेड हो और कोई अगर बाहर जाके स्टूल पास नहीं कर रहा हो, दो दिन हो गया, तीन दिन हो गया, एक हफ्ता हो गया, दो हफ्ता हो गया, फिर भी वो इंसान में उतना प्रॉब्लम नहीं होता है। प्रॉब्लम होगा मगर उतना डेडली नहीं होता है जितना कि अगर कोई इंसान यूरिनेट नहीं कर रहा हो तो। यूरिनेट अगर एक आ, मतलब दस बारह घंटा हो गया मैक्स टू मैक्स, उसके बाद एक दिन भी हो गया यूरिनेट नहीं कर रहा है, तो वो बहुत ही डेडली होता है। इसलिए क्योंकि बॉडी के अंदर टॉक्सिक वेस्ट जो है वो बहुत जल्दी से बिल्डअप होता है। तो यहाँ पर chronic kidney disease का मतलब यही होता है कि आपका जो किडनी है, आपका जो किडनी है वो किडनी काम करना बंद कर दिया, मतलब वो फिल्ट्रेशन नहीं कर पा रहा है, तो that is chronic kidney disease. Chronic का टर्म का मतलब ये होता है कि धीरे धीरे बहुत टाइम से ये प्रोसेस जो है चला आ रहा है। एक्यूट फेज में अगर ऐसा हो तो अलग बात होता है, एक्सीडेंट वगैरह, इससे किडनी में कोई डैमेज हो गया उसकी वजह से हो रहा है तो वो एक्यूट होता है, वो अलग बात है। मगर हम बात करें क्रॉनिक, मतलब धीरे धीरे ये तकरीबन मान लीजिए आप पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल टाइम लेकर आपके शरीर में ये प्रॉब्लम जो है धीरे धीरे आना शुरू होता है। पहले तो symptoms भी ऐसे नहीं आते कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आपके शरीर के अंदर ये chronic kidney disease फॉर्म कर रहा है। ज़्यादातर सिम्टोमेटिक नहीं होता अर्ली स्टेज पर, बहुत लेट में जाके आपको ऐसा पता चलेगा। जब पता चलेगा देखेंगे लीवर बहुत से जगह में, सॉरी किडनी बहुत सी जगह पर डैमेज ऑलरेडी हो चुका है। तो अब ये आ, होता है chronic kidney disease. अब chronic kidney disease यहाँ पर देखो, यहाँ पर आ, ये जो मेरा डमी कैडेवर है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि this is the location of the kidney. देखो ये एक किडनी है और एक किडनी, दो किडनी का लोकेशन होता है ऐसे, ठीक है। और ये जो किडनी का पोजीशनिंग हो थोड़ा बैक साइड में होता है, पीछे की तरफ, मतलब सामने की तरफ ये टोटल डाइजेस्टिव सिस्टम का कंपोनेंट रहता है, पीछे की तरफ ये किडनी है, पीछे से भी एक्सेसिबल है ये। तो ये जो किडनी का स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर ये जो ब्लड वेसल्स, ये ब्लड वेसल्स, राइट, ये ब्लड वेसल्स होता है, ये ब्लड वेसल्स के जरिए बॉडी डिफरेंट लोकेशंस तक कनेक्टेड है। और ये किडनी ब्लड को फिल्टर करेगा और ये ब्लड जाके बाकी के शरीर के अलग अलग हिस्सों में फिर से चला जाएगा। यही प्रोसेस होता है। और किडनी फेलियर मतलब किडनी, chronic kidney disease का अल्टीमेट मोटो होता है किडनी फेलियर। तो किडनी फेलियर मतलब किडनी काम नहीं करेगा, तो आपको क्या करना है। तो कॉम्प्लिकेशंस क्या है, किस किस लोगों को, किस किस लोगों को ये kidney disease के बारे में ज़्यादा you know alert रहना चाहिए, उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको ज़्यादा हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर रहता है, हाइपरटेंशन रहता है, अगर आप डायबिटिक हो, तो ये दोनों सिचुएशन सबसे महत्वपूर्ण होता है आपको खुद की किडनी के बारे में ध्यान रखने के लिए, क्योंकि ज़्यादातर पाया जाता है कि जिन लोगों में डायबिटीज़ हाई है, जिन लोगों में हाई प्रेशर रहता है, या फिर कोई भी हार्ट की बीमारी होता है, हार्ट रिलेटेड बीमारियां रहता है, ओके, उन लोगों में kidney disease की मात्रा, chronic kidney disease की मात्रा ज़्यादा हो सकता है। फ्यूचर में chronic kidney disease उनमें हो सकता है। तो अगर आप हाई प्रेशर की मरीज़ हो या फिर हाई शुगर की मरीज़ हो या फिर कोई भी हार्ट डिजीज़ की मरीज़ हो, तो आपको ध्यान खास रखना है अपने किडनी का। और एक बात, ये जो kidney disease, chronic kidney disease होता है, ये एज के साथ इसके होने के मात्रा और चांस भी बढ़ता है। तो अगर आपकी बढ़ती उम्र होता है, मतलब 50 प्लस ईयर्स हो आपका, या फिर आपका कोई हार्ट डिजीज़ अभी ना हो मगर आपके ख़ानदान में किसी को हार्ट रिलेटेड बीमारी हो और आप डायबिटिक हो, आप हाई हाइपरटेंशन की मरीज़ हो, तब जाके भी आपको चौकन्ना रहना चाहिए इस डिजीज़ से बचने के लिए। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर किसी को kidney disease हो, chronic kidney disease और किडनी फेलियर के नज़दीक वाली कोई बीमारी हो, तो उसका symptoms क्या हो सकता है। तो पहली बात तो यह है कि इन सारे इंसान में टायर्डनेस बहुत जल्दी आ जाता है, कि वो टायर्ड बहुत आसानी से हो जाते हैं, उतना एनर्जेटिक नहीं रह, रह पाते, कंसंट्रेट करने में उन लोगों को दिक्कत हो सकता है, जो एपेटाइट है, भूख है वो कम हो जाता है, और जो इंटरेस्टिंग फैक्ट होता है स्लीप, भूख और उसके साथ साथ सोना, ये भी कम हो जाता है। और रात में मसल क्रैम्पिंग होना, उसके साथ साथ स्वेलिंग ऑफ बॉडी पार्ट्स, अलग अलग हिस्से में जो स्वेलिंग हो सकते हैं वो वो एंकल में हो सकता है, पा पा के अलग अलग लोकेशन में स्वेलिंग हो सकता है, एंकल और फुट में स्वेलिंग हो जाना, सूजन हो जाना, उसके साथ साथ swelling in under the eye, यहाँ पर फेस में भी स्वेलिंग हो जाना, और ये जो स्वेलिंग होगा जो एंकल में होगा या फिर फुट में हो, होता है, टो में होता है, और फेस में स्वेलिंग सुबह के टाइम पे हो जाना, ये सारे चीज़ एक इंडिकेशंस हो सकते हैं कि आपकी किडनी ठीक से काम नहीं कर रहा है। उसके साथ साथ आपकी स्किन भी ड्राई हो जाएगा और ईची रहेगा, मतलब ऐसे स्किन हर वक्त ऐसे ईचिंग आपको स्किन में होगा। और उसके साथ साथ जो यूरिन, मल्टीपल यूरिनेशन होगा, आपको ज़्यादा टाइम जाके यूरिनेट करना हो सकता है कि आप बाथरूम ज़्यादा जाओ, पर्टिकुलरली रात को। अभी देखो एज बढ़ने के साथ साथ कुछ कुछ चीज़ें जैसे नॉर्मल होता है, जैसे भूख भूख कम हो जाना, नींद कम हो जाना, दो तीन बार रात को नींद के बीच उठकर बाथरूम जाना, ये चीज़ अलग अलग रीज़न में भी हो सकता है और, और बढ़ती उम्र के कारण भी हो सकता है। मगर इसके साथ अगर कोरिलेट करो कि आप आ, का फैमिली का हार्ट डिजीज़ का हिस्ट्री है, फिर आपका हार्ट डिजीज़ का हिस्ट्री है, आप हाई ब्लड प्रेशर हो, शुगर हो, तो ऑब्वियसली आपको कुछ जांच करा लेना चाहिए ये देखने के लिए कि आपके अंदर kidney disease की कोई प्रॉब्लम है या नहीं, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आ, क्योंकि अगर आप ये नहीं देखोगे आपके आपके अंदर kidney disease हो रहा है या नहीं, तो that will be a like so आप एक सेफ साइड में रह सकते हो कि आपके अंदर chronic kidney disease है या नहीं।
तो अब बात कर लेते हैं कौन कौन से टेस्ट आपको करना चाहिए जिससे आपको पता चले कि आप chronic kidney disease के शिकार हो या नहीं। तो बेसिकली लैब टेस्ट चाहिए होता है, क्योंकि जो symptoms मैंने बताया symptoms तो आखिर नॉर्मल सिचुएशन भी हो सकता है, इसलिए उसको रूल आउट करने के लिए आपको पर्टिकुलरली कुछ टेस्ट करना चाहिए। तो उस टेस्ट में क्या होता है, टेस्ट में किडनी फंक्शन टेस्ट बोलकर एक टेस्ट होता है, उसके अंदर कुछ कुछ टेस्ट होता है। मैं आपको तीन टेस्ट के यहाँ पर बताता हूँ। एक तो है ब्लड की क्रिएटिनिन चेक करना होता है, एक तो होता है आपकी ब्लड के अंदर रहने वाला albumin to creatinine ratio check करना होता है, और albumin to creatinine ratio, creatinine और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, ये तीन चीज़ आपको देखना। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को कैलकुलेट किया जाता है। क्या चीज़ है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट? एक ऐसा वैल्यू है जो बताता है कि आपका ये किडनी का जो सबसे महत्वपूर्ण स्ट्रक्चर होता है वो होता है नेफ्रॉन, और नेफ्रॉन के अंदर के एक स्ट्रक्चर होता है उसको बोलते हैं हम ग्लोमेरुलस। सो ग्लोमेरुलस एक ऐसे कैप्सूल होता है, कैप्सूल के अंदर एक ब्लड वेसल का ऐसे रोल होता है, उसको ग्लोमेरुलस बोलते हैं, और कैप्सूल को बाउमन्स कैप्सूल बोलते हैं। तो ये जो ग्लोमेरुलस के अंदर जो ब्लड वेसल ऐसे कॉइल्ड होता है, उसी के अंदर ब्लड जाता है और फिल्ट्रेशन होके जो टॉक्सिन कंपोनेंट है वो किडनी के अंदर जाता है, मतलब नेफ्रॉन के अंदर, और बाकी का जो कंपोनेंट है ब्लड है वो फिल्टर होके बाहर आता है। तो बेसिकली वही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है। अब वो जो स्ट्रक्चर है इंपॉर्टेंट, उस ग्लोमेरुलर जो फिल्टर करता है ब्लड को कितनी जल्दी, कितने इफेक्टिवली फिल्टर कर रहा है, उसे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बोलते हैं, बहुत सिंपल टर्म में। अब ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट का वैल्यू जब चेंज हो जाएगा, वो एज के साथ साथ चेंज होता है थोड़ा बहुत, दैट्स फाइन, मगर वो ज़्यादा चेंज अगर हो जाए वैल्यू नॉर्मल से, ओके, तो इसका मतलब होता है कि जो किडनी है ठीक से फिल्टर नहीं कर पा रहा है, उसका वैल्यू चेंज हो जाए। तो ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होता है, इसको डिटरमाइन करना इंपॉर्टेंट है। और एक बात होता है क्रिएटिनिन। क्रिएटिनिन ब्लड के अंदर तभी आता है जब kidney disease मौजूद, क्योंकि देखो ब्लड में क्रिएटिनिन होने का मतलब है क्रिएटिनिन नॉर्मली ब्लड में नहीं रहना चाहिए, जो एक वेस्ट प्रोडक्ट है ब्लड का, मतलब नॉर्मली क्रिएटिनिन होगा ब्लड में और उसका एक अमाउंट होता है मिनिमल, क्योंकि वो अमाउंट जब भी क्रिएटिनिन ब्लड में आ जाएगा तो क्रिएटिनिन तो टॉक्सिक है बॉडी के लिए, तो नॉर्मली नहीं रहना चाहिए। तो किडनी क्या करेगा, किडनी क्रिएटिनिन को बॉडी से बाहर निकाल देगा। मगर अभी अगर बॉडी के अंदर ब्लड में ज़्यादा मात्रा में क्रिएटिनिन पाया जाए, इसका मतलब होता है कि किडनी ठीक से फंक्शन नहीं कर रहा है, ये एक इंडिकेशन हो गया। ऐसे होता है albumin to creatinine ratio. Albumin एक प्रोटीन है, एक एकदम प्योर फॉर्म ऑफ प्रोटीन, जो ब्लड में रही, यूरिन में नहीं रहना चाहिए, ब्लड में रहेगा, यूरिन में नहीं रहना चाहिए। ब्लड के अंदर एल्बुमिन रहता है, एल्बुमिन एक कॉमन प्रोटीन है बॉडी के अंदर। एल्बुमिन बेसिकली वही प्रोटीन है जो आ, अंडे में रहता है, अंडे का जो व्हाइट पोर्शन है उसमें ही एल्बुमिन रहता है, टोटली फिल्ड विद एल्बुमिन। तो बेसिकली वही प्रोटीन बॉडी में भी होता है हमारे। तो वो एल्बुमिन ब्लड में तो रहेगा मगर यूरिन में नहीं रहना चाहिए, ठीक है। याद रखिए क्रिएटिनिन ब्लड में नहीं रहना चाहिए, यूरिन में रहना चाहिए, मगर एल्बुमिन ब्लड में रहना चाहिए, यूरिन में नहीं रहना चाहिए। तो इसको हम जांच करते हैं कि एल्बुमिन अगर यूरिन में पाया जाए तो यूरिन के रूटीन एनालिसिस हम करते हैं, वहां पर अगर यूरिन में एल्बुमिन पाया जाए और एल्बुमिन का मात्रा क्रिएटिनिन से ज़्यादा हो तो उसको हम एल्बुमिन टू क्रिएटिनिन रेशियो कहते हैं, वो ज़्यादा हो उसका मतलब भी हो सकता है कि आपके बॉडी में kidney disease चल रहा हो। तो ये सारे टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी कुछ एडिशनल टेस्ट कभी कभी चाहिए होता है, जैसे कि अगर ये कंफर्म ना हो तो सीटी स्कैन वगैरह किया जा सकता है, तो उससे पता चल सकता है। मगर ये तीनों ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट से आपको बहुत आसानी से पता चल जाएगा कि आपके शरीर के अंदर आपके बॉडी में chronic kidney disease है या नहीं है। तो अभी बात कर लेते हैं कि chronic kidney disease की treatment, लाइन ऑफ treatment क्या है। Chronic kidney disease का treatment का दो लाइन अप यहाँ पर है। पहले तो बात देखो कि अगर कौन से स्टेज में है, kidney disease कहाँ तक फैल चुका है, क्योंकि ज़्यादातर कंडीशन में किडनी बहुत डैमेज हो जाता है उसके बाद ही पता चलता है। इसके कारण ये होता है कि लोग पहले तो, पहले तो बढ़ती उम्र होता है, यहाँ पर sixty five, sixty five, sixty six, seventy years age हो जाता है, तो तब जाके नॉर्मली ही बहुत सारी बीमारियों से लोग गुजरते हैं। वहाँ पर डायबिटिक हो जाना इंडिया में बहुत कॉमन है, हाई ब्लड प्रेशर तो हर घर में है। तो लोगों को इतना, उतना लोग ऐसे सोचते नहीं है कि किडनी में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, क्योंकि दो तीन चार बार नॉर्मली दिन में अगर दस बार कोई टॉयलेट जाता है, अभी बीस बार जा रहा है, तो उतना सोचते नहीं है लोग। आ, पानी पीते हैं, ये करते हैं, सब ठीक रहे, तो लोग दिखाते नहीं। तो जब दिखाते हैं अल्टीमेटली टेस्ट होता है तो फिफ्टी परसेंट से ऊपर किडनी डैमेज हो चुका होता है, तो तब जाके पता चलता है। तो जब किडनी फिफ्टी परसेंट से ऊपर डैमेज हो जाएगा तब जाके दोनों ही रास्ता होता है। आखिर में दोनों किडनी में ही ये प्रॉब्लम होता है कि बॉडी में दो किडनी होता है, अगर एक किडनी में कोई प्रॉब्लम आए तो और एक किडनी काम बखूबी से निभा सकता है, हंड्रेड परसेंट वही काम कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। इंसान एक किडनी से completely totally okay life lead कर सकता है। मगर यहाँ पर जब ये disorder हो रहा है, मतलब किडनी का कोई प्रॉब्लम हो रहा है, ये कुछ अलग रीज़न में हो रहा है, राइट, डायबिटिक होने की वजह से, हार्ट डिजीज होने की वजह से, तब जाके सिर्फ एक किडनी डैमेज नहीं होगा, दोनों ही होगा। जनरल तौर पे एक किडनी तब डैमेज होता है जब उस किडनी में कोई पर्टिकुलरली इन्फेक्शन हो गया हो या फिर वहाँ पे कोई चोट लगा हो एक्सीडेंट के कारण, तब जाके। तो नॉर्मली chronic kidney disease में दोनों किडनी को ही इफेक्ट हो जाता है। तो दोनों किडनी का अगर फोर्टी फिफ्टी परसेंट डैमेज हो तो धीरे धीरे पहले तो मेडिसिन देकर उसको treatment करने की कोशिश किया जाता है, जब तक किडनी फिल्ट्रेशन कर सके अच्छा है, और जब वो नहीं कर पाता है तब फर्स्ट लाइन ऑफ treatment होता है डायलिसिस। तो डायलिसिस करना पड़ता है, मतलब ये जो फिल्ट्रेशन प्रोसेस है, ब्लड का फिल्ट्रेशन जो किडनी करता है, यहाँ पर किडनी के करने के बाद जब किडनी काम नहीं कर रहा है तो अब कोई एक मशीन से फिट करके मशीन वो काम आपके लिए करेगा, यही डायलिसिस होता है। ब्लड को उस मशीन के जरिए फिल्टर करके फिर से बॉडी के अंदर इंसर्ट किया जाता है। और अगर डायलिसिस करने के टाइम तो बात चल रहा है, मगर डायलिसिस भी करने के लिए एक अमाउंट ऑफ बॉडी में कुछ क्षमता होना चाहिए जिनके ऊपर डायलिसिस हो रहा है होना चाहिए, और वो भी ना हो सके तो फाइनल लाइन तो है ही रिप्लेसमेंट ऑफ किडनी, उसको हम ट्रांसप्लांटेशन बोलते हैं। किडनी ट्रांसप्लांटेशन कर, कर सकते हैं। अब किडनी ट्रांसप्लांटेशन तो बहुत आसान काम है नहीं, कोई भी ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के साथ बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन जुड़ा हुआ होता है। तो किडनी ट्रांसप्लांटेशन में भी ये होता है कि कहाँ से किडनी मिलेगा, अगर कोई घर वाले हैं वो दे सके तो भाई आ, किसी के साथ मैचिंग होना चाहिए, ग्राफ्ट मैच होना चाहिए, रिजेक्ट अदरवाइज रिजेक्ट हो जाएगा। तो अगर वो नहीं होता है तो डोनर चाहिए, डोनर ढूंढना होगा, और ये एक लॉन्ग लेंदी प्रोसेस हो जाता है, तब तक पेशेंट को जो है डायलिसिस पे रखा जाता है। तो पहले तो लाइन ऑफ treatment कुछ मेडिकेशन तो चलेगा, मेडिसिन है ही, और उसके साथ डाइट, उसके साथ ड्रिंकिंग हैबिट्स को चेंज करना, और, और पानी और इलेक्ट्रोलाइट रिलेटेड बॉडी में कुछ बैलेंस बनाने के लिए सारे के कुछ फूड मॉडिफिकेशंस, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस चाहिए होता है। और उसके साथ साथ अगर कुछ ना हो तो डायलिसिस, और आखिरकार replacement of kidney, substitution of the kidney. तो ये होता है किडनी, chronic kidney disease. तो अगर आपको या फिर आपकी फैमिली मेंबर में किसी को chronic kidney disease है तो ये सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो आपको ये देखना चाहिए कि पहले तो आप ठीक टाइम में डिटेक्ट करो। अगर आपके, आप ये वीडियो देख रहे हो एज ए प्रिकॉशनरी मेजर तो ऑब्वियसली चेक करो आफ्टर फिफ्टी ईयर्स ऑफ एज आपकी घर की हर एक मेल फीमेल बोथ उनको किडनी टेस्ट करो, G F R, creatinine, albumin by creatinine ratio सब चेक करो। वो सब ठीक आने पर फाइन, अगर नहीं आता है तो प्रोसीड अकॉर्डिंगली ताकि किडनी बच जाए। Okay, so because kidney is a very very important organ of our body. Okay, तो ये रहता है chronic kidney disease के बारे में डिटेल्स। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ। और डेफिनेटली ऐसा वीडियो अगर आपको पसंद है आप कमेंट सेक्शन पे बताएं कि कौन से टॉपिक में हम अगला वीडियो लाएं। Thank you, bye.